Hello everyone, welcome to my channel. मैं सुखजीत आपका स्वागत करती हूँ। तो गाइस, जहाँ पर आज मेरा बेटा cooking कर रहा है तो उसने तीन तरह का ब्रेकफास्ट बनाया था। तो ये हाफ फ्राई आमलेट बना रहा है और ये आलू के चिप्स भी तल रहा है। तो इधर तो मैं अपना ही काम कर रही थी, मुझे दोपहर की दाल सब्जी बनानी थी। तो ये ना बना रहा था ब्रेकफास्ट, तो तीन तरह के इसने sandwich बनाए हुए थे। तो मेरे बेटे को ना cooking करने का बहुत ज़्यादा शौक़ है, तो इसकी छुट्टी थी तो इसलिए ही ये लगा पड़ा है। तो इसने हाफ फ्राई आमलेट बना ली थी, क्योंकि रॉबिन को हाफ फ्राई आमलेट बहुत ज़्यादा पसंद है, तो ये ऐसे ही खाता है। तो ये देखिए बटर लगा लिया था इसने और प्याज मिर्च भी इसमें रखेगा। तो मैं तो अपना काम कर रही थी, तो रॉबिन ने कहा कि मम्मी मैं आपके लिए भी बनाऊंगा, तो ज़रूर आपको खाना पड़ेगा। तो मैं तो हाफ फ्राई नहीं खाती हूँ, तो इसने फिर मुझे बहुत टेस्टी आमलेट बना कर दी थी। रोहित गया हुआ था स्कूल, तो उसके लिए भी इसने पहले से ही बनाकर रख दिया। तो इसने बहुत टेस्टी तरीके से ब्रेकफास्ट बनाया था, तो मैं तो हैरान रह गई कि इसने कैसे कैसे ये सब चीज़ें बना ली। तो इधर फिर इसने इसको दोबारा से भी इसे फ्राई करेगा। ये ब्राउन ब्रेड थे, तो ये इसे भी थोड़ा सा कर रहा है गरम। तो इधर मेरा भी तड़का तैयार हो चुका है, मैं बना रही हूँ तरी वाले आलू। तो जब कुछ समझ में नहीं आता कि क्या बनाऊँ क्या बनाऊँ, तो आलू ही बना लेती हूँ, आलू टमाटर। तो जहाँ पर आलू उबल चुके थे, जो पानी बचा था, तो मुझे इसमें ना अंडे उबालने थे। तो फिर मैंने सोचा कि और पानी क्यों गर्म करना, यदि यही पानी बचा हुआ है। तो फिर मैं आलू निकाल कर इसमें चार अंडे डाल दिए थे। तो फिर ये पानी ऐसे यूज़ कर लिया मैंने, ख़राब नहीं किया। तो इधर बना रही हूँ चटनी पुदीने प्याज की। इसमें हरा लहसुन डाला था और हरा धनिया। तो थोड़ा सा इसमें दही डालकर मैं चटनी बनाऊंगी। ये देखिए बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है ऐसी चटनी। तो रॉबी ने तो किचन तो संभाली हुई है, मगर भुजाल आया पड़ा हुआ है किचन में। तो कोई बात नहीं, बच्चे का शौक़ भी पूरा करना चाहिए। इसका दिल कर रहा था बनाने का, तो मैंने कहा कि चलो तुम बना लो, तो मैं बाद में ये सारा साफ़ कर दूंगी, क्योंकि मेरा तो ये रोज़ का काम है, रोज़ बाजार आया रहता है। तो ये देखिए इसने आलू के चिप्स भी फ्राई कर लिए और आमलेट भी बना लिया। तो इसे ना बहुत ज़्यादा शौक़ है तो मुझे कहता है कि मम्मी मैं cooking का ही कोर्स करूँगा। तो ये देखते हैं बच्चे की किस्मत है कि क्या बनता है ये। तो कहता तो है कि मैं cooking का ही कोर्स करूँगा क्योंकि उसे cooking बहुत अच्छी तरह से आती है। तो ये देखिए sandwich कितना अच्छा बनाया। आलू फ्राई करके उसमें डाले हुए हैं। एक आमलेट फ्राई किया है तो एक आमलेट बनाई है। तो काफ़ी अच्छे sandwich बनाए थे मेरे बेटे ने। आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा और मेरे बेटे को शाबाशी ज़रूर दीजिएगा।